बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडे। ज्योतिष में दो ग्रहों का संतुलन ही पूरे ज्योतिष जगत को चलाता है। एक है सूर्य और दूसरा है चंद्रमा। सूर्य का छोटा से छोटा बदलाव या छोटा से छोटा जुड़ाव जिंदगी पर, देश दुनिया पर गहरा असर डालता है। आज हम बात करेंगे सूर्य के वृषभ राशि में परिवर्तन के बारे में, क्योंकि सूर्य राशि परिवर्तित करके वृषभ राशि में प्रवेश कर चुके हैं और इनके प्रवेश का पूरा मामला क्या है, अलग-अलग राशियों पर इसका प्रभाव क्या है, इस पर चर्चा जरूर करेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि सूर्य के इस राशि परिवर्तन का पूरा मामला दरअसल क्या है। देखिए, सूर्यदेव 14 मई को यानी आज के दिन वृषभ राशि में प्रवेश कर चुके हैं। अब वृषभ राशि में पहले से मौजूद हैं बुध, शुक्र और राहु, इसलिए सूर्य जब वहां प्रवेश किए तो सूर्य राहु, बुध और शुक्र के साथ हो गए हैं। सूर्य और बृहस्पति का केंद्रीय संबंध भी बन गया है। बृहस्पति कुंभ में है इस समय और सूर्य वृषभ में होंगे तो एक दूसरे से केंद्र में आ गए हैं। अब सूर्य के इस राशि परिवर्तन का इतना फायदा तो जरूर होगा कि आम जिंदगी में, आम जीवन में स्थितियों में सुधार होगा। विवाह और करियर जैसे मामले इससे सीधे तौर से प्रभावित होंगे। लोगों का विवाह होगा भी और रुकेगा भी। लोगों के करियर में उतार चढ़ाव की स्थितियां बनेंगी। इस राशि परिवर्तन का जो प्रभाव है वो हम सबके ऊपर या देश दुनिया पर लगभग एक महीने तक बना रहेगा। अब सूर्य वृषभ राशि में चले गए। वृषभ राशि पृथ्वी तत्व की राशि है। इसके पहले सूर्य अग्नि राशि में थे और वृषभ में चूंकि पहले से राहु मौजूद हैं तो सूर्य और राहु ब्रह्मांड में एक साथ हो गए। अब इस राशि परिवर्तन का सामान्य प्रभाव क्या होगा? देखिए, आगजनी की जो घटनाएं हैं, आग लगने की घटनाएं और वायुयान दुर्घटनाएं घटेंगी। इस समय पूरी दुनिया में आप देखेंगे कि दुर्घटनाएं, युद्ध जैसी स्थितियां बनेंगी। लोगों के स्वास्थ्य में समस्याएं आएंगी। हेल्थ के मामलों में अभी भी कुछ खास सुधार होता हुआ नहीं दिख रहा है और रोगों के मामले में इस समय वृद्धि हो सकती है।
राजनैतिक रूप से पूरी दुनिया में इस समय उथल-पुथल मचेगी और दुनिया में दो देशों के बीच में युद्ध जैसी स्थिति, सैन्य कार्रवाई जैसी स्थिति, झगड़े लड़ाई जैसी स्थिति बनेगी। तो दुनिया एक तरफ बीमारी से जूझेगी और दूसरी तरफ युद्ध जैसी स्थिति से भी दुनिया इस समय जूझेगी, ये संभावना दिख रही है। वाहन चलाने और आग के कार्यों में विशेष सावधानी रखनी होगी। एक सामान्य आदमी को मैं कहूंगा कि अगर आप आग का कोई काम करते हैं, यहां तक कि घर में गैस का चूल्हा जलाते हैं तो उसमें भी अलर्ट रहिए। और जो लोग गाड़ी ड्राइव करते हैं, गाड़ी चलाते हैं, लंबी-लंबी यात्राएं करते हैं, उनको भी थोड़ा अलर्ट रहना चाहिए, वो उनके लिए बहुत बेहतर होगा।